आदरणीय प्रदेशवासियों, 2022 का बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सब स्वस्थ रहें, सफल रहें, यही हम जिंदल अस्पताल की कामना और भावना है। दो साल के पीरियड के बाद 2020 और 21 के बाद 2000 उन दोनों सालों को हम अलविदा कहते हैं पूरे श्रद्धा के साथ और पूरे साहस के साथ हम नए वर्ष 2022 की स्वागत कर रहे हैं। आने वाले साल में हम सब देख रहे हैं कि एक नए वायरस ओमिक्रॉन का दस्तक हमारे दरवाजे पे है, लेकिन यह जो बीमारी है बहुत अधिक घातक नहीं है। कुछ कॉन्टिनेंट्स जैसे साउथ अफ्रीका से ये ख़त्म हो चुका है, इजराइल से ख़त्म हो चुका है और वहाँ ये लाभदायक सिद्ध हुआ है। इसके आने के बाद किसी भी जो पेंडेमिक 100 साल में आती है, तीन वेव के बाद वह पेंडेमिक समाप्त हो जाती है। तो ये सुहागमन है 2022 में कि शायद आ, हम सब तीनों वेव से पार कर चुके हैं और हम एक अच्छे समय को इंटर कर रहे हैं। आ, और इसके लिए लेकिन फिर भी हमें कुछ ज़रूरी है कि हमें दोनों दो वैक्सीन और गवर्नमेंट का जो स्कीम अभी आया है बूस्टर डोज का या थर्ड वैक्सीन का, health care workers above the age of sixty and children, उसे हमें पूरा करना है और एज ए नेशनल ड्यूटी पूरा करना है। नेशनल ड्यूटी से भी कहते मानवता के कल्याण के लिए आगे बढ़ के दो कदम हमें इसे पूरा करना है। संकट धरती पे आएंगे, समय समय पे आएंगे, लेकिन कहते हैं कि मानव जब चाहता है तो पत्थर को पानी कर देता है। पल भर भी विचलित नहीं होते हैं जो वीर होते हैं, जो सुरमा होते हैं। हाँ, कायरों का दिल जरूर दहलाते हैं। हमारे देशवासी, आप सब बहादुर हो और तीनों वेव से हम निकलेंगे, अच्छा समय आएगा। और गवर्नमेंट के जो स्कीम्स आ रहे हैं, आयुष्मान भारत और अन्य स्कीम, इसके द्वारा हम सब एक नए भारत को देखने जा रहे हैं। एक नया स्वास्थ्य प्रणाली में बदलाव आ रहा है। आओ सब मिलकर हम लोग इसे सफल बनाते हैं। धन्यवाद।
शहर के लोगों को नया साल बहुत बहुत मुबारक। नगर निगम ने प्रण लिया है कि इस साल हम हिसार शहर को स्वच्छता की रैंकिंग में देश में पहले दस में लेके आए और ये उम्मीद है कि शहर के लोगों के सहयोग से हमारा शहर हिसार क्लीन हिसार और ग्रीन हिसार बड़े आराम से बन सकता है, ताकि शहर के लोग एक साफ़ सुथरा स्वस्थ जीवन व्यतीत कर सकें। शहर को साफ़ बनाने के लिए शहर के लोगों की दो जगहों पर, दो मुद्दों पर हमें मदद की ज़रूरत है। जो कचरा हमारे घरों से निकलता है उसमें एक तो किचन वेस्ट होता है और दूसरा बाकी सूखा वेस्ट होता है। किचन वेस्ट की हम जो हमारे कंपोस्टिंग प्लांट्स हैं उन कंपोस्टिंग प्लांट्स में खाद बना सकते हैं। इस खाद को हमने एच की लेबोरेटरी में टेस्ट करवाया है, बहुत अच्छी खाद हमारे प्लांट्स में बनी है। तो जितना किचन वेस्ट हम अलग से अलग डस्टबिन रखें और हमारी निगम की गाड़ी में भी अलग रखेंगे तो उस अलग किचन वेस्ट का हम खाद बना के आपके मोहल्ले में, आपके सेक्टर में हरियाली के लिए प्रयोग कर सकते हैं। जितना किचन वेस्ट आप सेग्रीगेट करके अलग डस्टबिन में रखेंगे, उतना किचन वेस्ट डंडूर के कचरे के पहाड़ में पे जाने से बच जाएगा। कचरे का पहाड़ उतना छोटा रहेगा। तो आप लोगों से ये उम्मीद है कि एक तो घरों से निकलने वाले वेस्ट को दो डस्टबिन में रखें, जो किचन वेस्ट है उसको नीले डस्टबिन, हरे डस्टबिन में, और बाकी जो वेस्ट है उसको नीले डस्टबिन में रखें। और हरे डस्टबिन में जो आपका किचन वेस्ट है उसको हमारा जो कंपार्टमेंट है गाड़ी में जो अलग से बनाया हुआ है उसी में डालें, ताकि हम उसकी खाद बना के आपको वापस दे दें, आपके एरिया की हरियाली को बढ़ाएं। दूसरा, पॉलीथीन की समस्या हम सबको पता है। हमारे एरिया में कैंसर बड़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। अभी डॉक्टर साहब बता भी रहे थे कि हिसार में तीन कैंसर के हॉस्पिटल हैं जो शायद देश में सबसे ज़्यादा हैं, जहाँ पे रेडिएशन थेरेपी होती है। इसका कारण मुझे लगता है कि कैंसर हमारे एरिया में सबसे ज़्यादा है। कैंसर के बढ़ने में प्लास्टिक का एक अहम रोल है और इस प्लास्टिक को हम कम कर सकते हैं, बहुत कम कर सकते हैं। पॉलीथीन हो सकता है दस पैसे का हमने पॉलीथीन लिया है, दस रुपए की चीज़ के साथ पॉलीथीन कैरी बैग में हम वो चीज़ लेके आते हैं, लेकिन वो पॉलीथीन कैरी बैग 500 साल तक हमारे पर्यावरण में घूमता रहता है, डिग्रेड नहीं होता है। पॉलीथीन की वजह से सीवर जाम होते हैं, हमारे स्टॉर्म वाटर की जितनी नालियां हैं वो जाम होती हैं, बारिश का पानी नीचे परकोलेट नहीं करता, ग्राउंड वाटर रिचार्ज नहीं होता और किसी भी एरिया से बारिश का पानी निकालने में हमें दिक्कत आती है। और गर्म चीज़ें यदि हम पॉलीथीन में खाते हैं तो कैंसर का कारण बनती हैं। तो पॉलीथीन हमारे पर्यावरण को बर्बाद कर रहा है, इसलिए हम सब कोशिश करें कि पॉलीथीन का प्रयोग ना करें। आज से 30-40 साल पहले पॉलीथीन ना के बराबर था, तब भी हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छे तरीके से चल रही थी। तो हम सब लोग कोशिश करें कि पॉलीथीन का प्रयोग नहीं करेंगे। निगम भी इसमें जागरूक जागरूकता का भी अभियान चलाएगा और पूरी सख्ती के साथ पॉलीथीन का जो बैन सरकार ने किया हुआ उसको लागू करेगा। पॉलीथीन का प्रयोग ना करें और घरों में की वेस्ट को हम सेग्रीगेट करें। इस उम्मीद के साथ मुझे ये उम्मीद है कि हम शहर के लोग और निगम आपस में मिलके इस साल हिसार को ग्रीन हिसार भी बनाएंगे और स्वच्छ हिसार भी बनाएंगे। आप सबको दोबारा नया साल बहुत बहुत मुबारक हो।
नमस्कार, मैं मुरारी गुप्ता, सहायक निदेशक समाचार। आ, प्रिय नागरिकों, आप सभी को दूरदर्शन हिसार की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं नववर्ष की। वर्ष 2022 हमारे लिए शुभ हो। पूरा प्रदेश कोरोना की लड़ाई से और तेज़ी से मुस्तैदी से लड़े, सब लोग सुरक्षित रहें और जो कोरोना गाइडलाइन है उसका पालन करते रहें। इसके साथ साथ जिस तरह हरियाणा ने ओलंपिक में हमने एक कामयाबी हासिल की है, उसी तरह हम चाहते हैं कि इस साल भी खेलों में और इसके अलावा उद्योग और कृषि के क्षेत्र में हरियाणा तेज़ी से आगे बढ़े, सभी लोग सुखी हो, संपन्न हो, क्राइम फ्री हरियाणा हमारा बने। इसी शुभकामनाओं के साथ आप सभी का आभार, धन्यवाद।
मैं सुबे सिंह, सहायक अभियंता सह प्रशासनिक अधिकारी, दूरदर्शन केंद्र हिसार हरियाणा की ओर से आप सभी सुधी दर्शकों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामना देता हूँ। आप दीर्घायु रहे, स्वस्थ रहे। आने वाला वर्ष 2022 आप सभी के लिए मंगलमय हो। धन्यवाद।